सर प्लैनेट आयरवेदा की चलब से हम आपका स्वागत करते हैं जी शुक्रीया मैं सर आप अपना नाम, एड्रेस और किस कंसर्न के लिए आप प्लैनेट आयरवेदा से मेडिकेशन ले रहे थे, काइंडली वो शेयर करें जी मेरा नाम मुनीश खन्ना है और मैं जम्मू से हूँ, मैं मुझे 2020, मार्च 20 से मुझे अलसरेटिव कोलाइटिस की प्रॉब्लम हुई थी जो कि मुझे पहले पता नहीं चल रहा था कि प्रॉब्लम क्या है, मेरे पेट में हलकिल की दर्थ रहती थी और मेरा जो वेट है एकडम से लूज हो रहा था, और मैंने सोचा कि पता नहीं मुझे थाइरेट हो गया है, कि जैसे होता नहीं कि थाइरेट जो कभी किसी को रिपोर्ट में तो जो लैब वाले थे वो हमारे कजन ही है तो उन्होंने कहा थी तुम ऐसा करो कलोनोसकोपी करवा के देख लो एक बार तो जब मैंने कलोनोसकोपी करवाय तो उसमें डाइगनोस हुआ कि जो लार्ज इंटरस्टाइन है इसमें बिल्कुली स्वैलिंग हो गई है और बिल्कुल रैडिश हो गई है तो डॉक्टर ने फिर मेरी बाइपसी की उससे मेरे को पता चला कि मुझे अल्सरेक्टिव कॉलाइटरस है तो फिर मैं जो रिपोर्ट आनी थी वो पांच दिन के बाद आनी थी जिसके तीन दिन बाद ये कोविड स्टार्ट हो गया और बंद हो गया इस सारा तो फिर मेरे को रिपोर्ट मिली वो वली तो फिर जो मैं उन्होंने जो बाइपसी ली थी उससे क्या हो रहा था कि मेरी जो ब्लीडिंग के वो रुक नहीं रही थी पहले ब्लीडिंग नहीं थी मेरी बाइपसी करने के बाद मेरी ब्लीडिंग इतनी जादा जितनी बार में प्रविश बीडिंग साथ में चलती थी और यह ट्रॉप्स में नहीं और बिल्कुल फ्लो के साथ यह ब्लीडिंग जलती थी मेरी मैं तो मुझे ऑस्पिटलाइज होना पड़ा था उसके लिए ब्लीडिंग के लिए तो उसके बाद कुछ स्वाइज बाद कर दो आप कौन से मंथ में डाइगनोज हूए अल्सरेटिव कोलाइटिस के लिए मार्च मार्च 17 अवर्च और उसके बाद जब आपको फाइनली जब पता लगा क्लोनोस्कोपी की रिपोर्ट बेगकर कि हाँ आपको जो है वो अल्सरेटिव कोलाइटिस है तो आप के लिए क्या किया आप में पहले तो मुझे समझ ही निया कि मैं क्या क्या क्योंकि एकदम से ऐसी बीमारी थी मुझ अपर जाए तो बस वह अलोपेटि जो है वही ठीक करेगी मेरे मैं इस बीमारी को तो आलोपेटि खाई तो मैं दो तीन जगा अलोपेटि कहाई डॉक्टर के पास गया तो कुछ फरक नी पड़ा तो फिर मैं यूट्यूब में देखता रहता था यूट्यूब में को भी काफी अच्छा फरक पड़ा था और भी काफी सारे मैंने व्यूज देखे जिससे कि मेरा थोड़ा थोड़ा हुआ कि मैं भी यहां पर फोन करके पूछता हूं और मैं दिसंबर में मैंने प्लैने अरवेदा में फोन किया और वहां डॉक्टर अंजली जी थे उन से मे बोर्ण में अधिकेशन देना स्टार्ट गी तो उस ताइम पर अपको क्या क्या सिम्टम्स जो है वो ते अस्रेटिव कलाइटिस के डिए उसी की जो प्रॉब्लम की जब मैंने प्लैने अरवेदा से पहले मैंडिसीन स्टार्ट की तो मेरे जो ऐलोपैथी चल रही थी मेरी बिल्कुल भी फरक नी था, यह थी कि स्टूल जो पास करता था, उसमें मैं कम से कम भी 12-15 बार जाता था, खाली फरक इतना था कि अलोपेथी से मैं 6-7 बार जाता था, मगर म्यूकस और ब्लीडिंग कंटीनू चलती थी, जितनी बार भी मैं स्टूल बास करने जाता था, और जब मैंने प्लैनिट अरवेटा की मैडिशन स्टार्ट की, तो मेरे को फर्स्ट वीक से ही यह सारी ब्लीडिंग, कोई जो है वो यहां से प्रिस्क्राइब्ड थी आपकी कंटीशन के लिए, अजली जी ने मेरे को लिखके दी थी, पित्ता बैलन्स थी, आर्जुना थी, वस्तकादी चूरन, बेल गिरी चूरन, कुटच गनवती और ग्रीन असेंशल था, तो यह मैं एडिकेशन लेने के एक और मैं फिर जैन में हमारे यहां जम्मू में किसी ने डिस्रिब्यूटर शिप ली थी, तो यहां पे प्लैने अएरुवेजा के लिगा था, जिसमें डॉक्टर अजीज मुहमद अजीज जी आय थी, फिर उनको भी दिखाया था मैंने, तो उन्होंने भी सेम जो मैडिसीन इसी को उन्होंने रिपीट किया, तो बहुते कि आप कुछ देर खाऊ उसके बद छोड़ देना, तो फिलाल अभी तो मैं मैं काफी देर से छोड़ दिवी है, तो ऐसा कोई सिम्टम्स नहीं है, और जो डाइट है मेरे को भूख भी अच्छी लगती है, और डाइट तो सर्च जैसे कि अब आप रिकवरी मोट पे हैं, तो आपने कुछ वेट गेन जो है वो अपना नोटिस किया, क्योंकि यूसी के पिशेंट्स में जनरली शिकायत रहती है वेट लॉस की, जी मैं मेरे जब यूसी से पहले जो यूसी की प्रॉब्लम थी से पहले मेरा वेट तो मेरा पंदरा किलो वेट कम अगया था, जो कि अभी मेरा वेट है इस ताइम पांच किलो मेरा वेट बढ़ चुका है Okay sir, that's a very nice news and बहुत अच्छी बात है कि आप जो है प्लैनेट आरविदा की दवाई कंजूम करने के बाद आपको इतना रिलीफ है अपनी कंडिशन में Thank you for sharing your experience sir, thank you very much Thank you ma'am Welcome sir You're welcome, thank you Thank you